Hello everyone, how are you? So चलिए स्टार्ट करते हैं आज हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो है BGP का पार्ट टू और लास्ट टॉपिक में हमने ऑलरेडी कवर कर लिया था। BGP के अंदर फर्स्ट इंट्रोडक्शन क्या होता है, iBGP क्या होता है, eBGP क्या होती है, ठीक है, और dual hub, single hub, oh sorry dual home, single home and multi home designs. तो लास्ट टाइम हमारा configuration रह गया था जैसे कि, तो वो कर लेते हैं। और अगर आप लोगों ने अभी तक लास्ट वाली वीडियोस नहीं देखी है या फिर आपने लास्ट ट्रेनिंग अटेंड नहीं की है और जो भी फर्दर अभी तक सी सी एन ए की जो भी ट्रेनिंग्स हुई हैं अगर आपने नहीं ली है, then you guys can enroll yourself into the Networking Scholar. और आप वहाँ पे देख सकते हो कोर्स सेक्शन है, कोर्स सेक्शन के अंदर जा कर के C C N A mastery course है, okay, C C N A live batch in Hindi, ये इस पर आप इनरोल करिए एंड then आपको वहीं पे सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और सारी की सारी रिकॉर्डिंग्स मिल जाएंगी। एज वैसे भी आपको अगर देखना है तो let me show कि क्या-क्या हो गई अभी तक। अभी तक हमने कोर्स किया था गेट कोर्स फॉर फ्री है, ठीक है। आप देखोगे यहाँ पे एक अटैचमेंट है जो कि हमारा सिलेबस है फोर पेज का, एंड then ये हमारा सी सी एन ए का जो जनरली टेन क्लासेस हुई थी जो नेटवर्क से रिलेटेड था, उसके बाद जो हमारी स्टार्ट हुई थी इंट्रोडक्शन जो पहले हो गई थी, ठीक है। इसके बाद हमने इसको सिक्सटीन डेज़ के अंदर और कवर किया हुआ था, role and function part one, same चीज़ आपको यहाँ पे दिख जाएंगी, ठीक है। Layer two layer three explanation ये ऑलरेडी हमने पहले से प्री बिल्टेड डाला हुआ है। Then इसके अंदर आपको मिल जाएगी राउटिंग के, राउटिंग के अंदर ओ एस पी एफ है, then E I G R P है, ई आई जी आर पी की दो दिन में है, और BGP का एक वीडियो हमने कवर कर लिया है। So now the thing is कि, आ, हम लेट्स नेक्स्ट टॉपिक जो है हमारा वो BGP का ही सेकेंड डे रखेंगे। तो this is the day two and, uh, हम चलते हैं External BGP की तरफ जो eBGP होती है। तो eBGP जनरली क्या होता है, External BGP एक तर-, एक वो इम्प्लीमेंटेशन होता है जिस जनरली की जो दो डिफरेंट डिफरेंट Autonomous System के ऊपर काम करता है। जनरली इसके लिए कोई स्पेसिफिक कमांड नहीं है इनेबल करने के लिए, सो that आपको ऐसा लगे कि इनेबल करने के लिए कोई स्पेसिफिक कमांड होती है क्या eBGP के अंदर, तो ऐसा कुछ नहीं है। जस्ट सिमिलरली है जो आप BGP configure करते हो, यहाँ पे दो चीज़ें देखने को मिलेंगी, एक जगह आपको कभी नेबर मिलेगा और एक जगह राउटर मिलेगा। नेबर कमांड और router command दोनों ही डिफरेंट है, ओके। जैसे कि राउटर हम यूज़ करते हैं, आ, BGP इनेबल करने के लिए और नेबर यूज़ होता है एडवर्टाइजमेंट के लिए कि आपको नेबर कौन सा है, नेबर, आ, नेबरशिप एजेंसीज़ के लिए, ठीक है। तो जैसे कि इसमें है एज पर the topology हमने एक डायग्राम प्रिपेयर की है और हमने दो राउटर्स यूज़ किए हैं, एक राउटर वन है, एक राउटर टू है, जिसमें आपको दिख रहा होगा फोर ज़ीरो टू एंड फोर ज़ीरो वन। तो हम इसी की configuration करने वाले हैं। लेट मी चेक, ओके। तो फोर ज़ीरो वन लॉगिन करते हैं एंड then फोर ज़ीरो टू लॉगिन करते हैं।
ठीक है। तो ये दोनों राउटर्स हमारे हैं। साथ साथ ही मैं एक काम करता हूँ कि मैं वायरशार्क के लिए स्पेसिफिकली मैं यूज़ कर लेता हूँ Wireshark capture, so that आपको पता चलता जाए कि क्या चल रहा है, ठीक है। और स्क्रीन साइज़ थोड़ा सा छोटा बिकॉज हमें वायरशार्क भी लेनी है। तो वायरशार्क मैं राउटर टू के ऊपर कैप्चर कर रहा हूँ, ईथरनेट वन स्लैश ज़ीरो पे है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये कैप्चरिंग स्टार्ट हो गई है एंड देन ये रहा, ये है, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पे। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि एक ब्रॉडकास्टिंग स्टार्ट हो गई है। तो सी वन फोर ज़ीरो वन पे चलते हैं, इनेबल configuration टर्मिनल, ठीक है। Do show I P interface brief to verification. हमने यहाँ पे configuration किया हुआ है और जस्ट थोड़ा सा configuration किया है, ज़्यादा नहीं। Enable configure terminal to show IP interface brief. हमने ऑलरेडी लास्ट वीडियोस के अंदर ही मैंने इस पर कॉन्फ़िगर कर लिया था आईपी एड्रेस, तो आईपी एड्रेस आपको दिख रही होगी, ठीक है। तो इस पर भी राउटर वन पे चलते हैं हम। तो राउटर वन पे हूँ मैं, interface loopback one IP address one one dot one dot one dot one zero, no shut, do show IP interface brief. अब आप यहाँ पे चेक करोगे do show IP interface brief, तो आपको दिख जाएगा कि स्लैश ट्वेंटी फोर बिट का हमने कॉन्फ़िगर किया हुआ है, ठीक है। और सेम सेम ही हमने यहाँ पे किया हुआ है, do show run interface loopback one. हम Loopback वन के running configure, okay sorry do के अंदर ओ नहीं लगा। तो ये है हमारा फर्स्ट वाला configuration. तो हम इंटरफेस Loopback इसको अभी स्लैश ट्वेंटी फोर के अंदर कन्वर्ट करेंगे, इंटरफेस Loopback ज़ीरो एंड इसको हम कर देते हैं स्लैश ट्वेंटी फोर का, because as per the topology हमें यही रखना था, ठीक है। तो ये है हमारा configuration चेक करने के लिए किसी भी इंटरफेस की आईपी एड्रेसेस और रनिंग configuration क्या होती हैं वो चेक करने के लिए। ओके गाइज, नाउ ये हो गया हमारा कॉन्फ़िगर। अब एज पर द नोट्स, हम नोट्स के साथ इसलिए चलेंगे क्योंकि आपको आ, पता चलता जाए कि क्या-क्या करना है। तो अब हम क्या करते हैं कि अब ये हमने दो राउटर कॉन्फ़िगर कर लिए हैं। अब दोनों राउटर को हम आ, के बीच में हम BGP इनेबल करते हैं, ठीक है। तो BGP इनेबल करने के लिए सिंपल सा है, आप सिक्योर शेयर हम कंसोल पे चलते हैं और वही एज इट इज़ कमांड चलाएंगे। जैसे राउटर आप पहले कंफर्म कर लो कि कौन से पे हो, तो राउटर BGP, इसके बाद आप चेक करोगे तो यहाँ पे एग्जिट मारता हूँ पहले, Router BGP and then AS number. AS number हम क्या लेना है, राउटर वन के ऊपर वन और टू के ऊपर टू। अब यहाँ पे हमने क्या बोलना है, नेटवर्क नहीं लेना है, हमें नेबर लेना है। नेबर क्या, कौन है नेबर हमारा, 192.168.12.2 is the neighbour, और उसका रिमोट AS क्या है, रिमोट AS है वो है टू, क्योंकि सामने वाला AS कौन सा हमारा टू, देख टू, ठीक है, इसका आईपी एड्रेस है डॉट टू, तो हमने ये ले लिया, ठीक है। और इसमें हम क्या कर देते हैं, अभी हमने कुछ नहीं किया, तो हम सेम चीज़ यहाँ पे करते हैं, router BGP two, oh sorry, neighbour 192.168.12.1 remote AS one R E remote AS one, ठीक है। अब do show I P B G P summary check करते हैं, क्योंकि देखो नेबरशिप एजेंसीज हमारी स्टेबल हो गई है, ठीक है। तो यहाँ पे दिख रहा है डू शो, अब यहाँ पे एक और चेक करते हैं, do show BGP, अब BGP चेक करते हैं, अभी कुछ नहीं दिख रहा। Do show I P B G P, do show I P B G P, अब इसमें भी अभी हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आ रहा है। Let's go to the notes. तो हमने ये चेक कर लिया, so I P B G P summary में हमें दिख गया कि हमारे दोनों राउटर्स के ऊपर जो BGP का समराइजेशन है वो स्टार्ट हो गया है। तो let's copy it and यहाँ पे पेस्ट करते हैं, यहाँ पे चलेगा नहीं क्योंकि आगे डू नहीं लगा हुआ है, ठीक है। तो हमने दो सौ BGP summary यहाँ पे कर लो, आपको खुद का इंटरफेस दिख, इसके साथ किसके साथ बना हुआ है, नेबर कौन है, 12.1। चलो यहाँ पे वेरीफाई कर लेते हैं, यहाँ पे नेबरशिप अप हो गई है, इसमें टू टाइम डू डू हो गया, ठीक है, ठीक है, ये नेबरशिप एजेंसीज है। अब हमें क्या करना होगा कि अगर ये eBGP external BGP prefixes है तो हम कैसे एडवर्टाइज कराएंगे इसको, तो वो भी एक अच्छी बात है। उसके लिए क्या करना है, आप यहीं पे रहो, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमने कर लिया network one dot one dot one dot zero mask, mask क्या रहेगा उसका two five five dot two five five dot two five five dot zero. Router one का प्रीफिक्स यही है ना, क्योंकि लोकल AS कौन सा है, लोकल AS है वन डॉट वन और इसका नेबर कौन सा है टू डॉट टू, ठीक है। तो हमने ये कर लिया, do show BGP summary हम चेक कर लेते हैं। अब यहाँ पे अब ये आपके पास एक नेटवर्क है और एक नेटवर्क है, ठीक है। अब बाकी सारी इन्फॉर्मेशन अभी हम वेरीफाई करते हैं। सेम चीज़ हम यहाँ पे चलते हैं, let's check with the path, यहाँ पे चेक करते रहते हैं, ठीक है। यहाँ पे करते हैं network two dot two dot two dot zero mask two five five dot two five five dot two five five dot zero.
ठीक है, अब चेक करते हैं। ठीक है, हमने दोनों ही जगह एडवर्टाइज करा दी। अब हम क्या करते हैं, अब जो हमने यूज़ किया था वहाँ पे do show B G P summary, summary के अंदर दिख रहा होगा कि इसका लोकल ये है और do show I P B G P, do show I P B G P, यहाँ पे भी BGP के मैसेजेस आ रहे हैं, कीप अलाइव और ये, तो आपको दिख रहा होगा कि दोनों इन्फॉर्मेशन मिल रही है हमें, जो कि जब बात आती है प्रीफिक्सेस 1.1.1.0 तो इसके लिए हमें 12.1 पे जाना है और सेम चीज़ यहाँ पे है do show I P B G P. अगर आप बात करते हो 2.2.2.0 उसके लिए हमारा नेक्स्ट हॉप क्या रहेगा 12.2। तो ये था हमारा External BGP के अंदर configuration कैसे करनी होती है, जस्ट यही था और इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। तो यही होता है, आपने अभी चेक किया, हमने छोटा सा किया है, ठीक है, छोटा सा configuration था eBGP का। और इसमें आप चाहो तो मल्टीपल अगर खुद के ए एस एज हैं तो ए एस ए जितने भी होंगे वो सारे के सारे आप एडवर्टाइज़ करा सकते हो, सो दैट, uh, इसमें, uh, मल्टीपल आपने अगर नेट, नेटवर्क इनेबल करना है, जैसे हमने 1.1.1.0 का नेटवर्क अगर उसके अंदर एडवर्टाइज करना है तो जस्ट कमांड क्या था, राउटर bgp2 और नेटवर्क और नेटवर्क का मास्क, मतलब उसकी सबनेट मास्क वैल्यू क्या है, जस्ट ये इनेबल करना था, दैट्स इट, इसके अलावा कुछ नहीं है। तो ये आपको दिख जाएगी, अ, हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर भी और हमारे एक्सटर्नल, अ, डे टू के अंदर हमने रखा हुआ है, बट फिर भी हम इसको रखते हैं कि External BGP कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं, तो सो दैट उसमें आपको देखने को मिल जाएगा। और ये डिटेल्ड नोट्स हैं, तो eBGP और बाकी सारे नोट्स आपको एक साथ ही मिल जाएंगी जो नोट सेक्शन के अंदर और in class. Then let's see, will meet you in the next class, that will be हमारा वो है इंटरनल BGP, ठीक है। Internal BGP क्या होता है, क्योंकि एक्सटर्नल हमने कॉन्फ़िगर कर लिया, इंटरनल इन द सेंस जो इनके खुद के इंटरनल पार्ट का है, तो Internal BGP के को देखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care and like, share and subscribe this video. Thank you guys.